दो शिल्पी और मेरे किचर में आपका स्वागत है आज मैं ओर्स से बनने वाली एक नई तरह की रसिपी लेके आए हूँ जो बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी और कम तेल में भी बनाया है ओर्स खाना अधिकतर लोगों पसंद नहीं है लेकिन इस तरह से ओर्स बन करके आपको दिखा रही हूँ बहुत ही टेस्टी लगेंगे जरू ट्राइए करें इसे और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं हमेशा आपके लिए नहीं रेसिपी लेके आती हूँ चलिए शुरू करते हैं मैंने यहां मसाला उट्स लिया है इसमें और रड़ रड़ी में को सब्सक्राइब करेंगे तो चार चमच ऊच और इपकरेंगे एक ही चमच मैंने डाला है अब इसे अची तरह से मिक्स कर लें अगर प्लेन वाले ले रहे हैं तो इसमें तो जीरा पोड़र डाले थोड़ी सी लाल मिर्श का पॉडर तो इसी ग्रीन चीली तो यह सब आप डाल सकते हो एक मैं इसमें कुछ नी डालूंगे सिर्फ इसमें मैं गोल मिर्ज का पॉडर डाल रही हूं एक चोथाई चमज साथ में नमक भी क्योंकि मसाला उट्समें अल्री नमक होते हैं तो ध्यान से आप नमक डाले अब इसमें हम दही डालेंगे और इस दही कि डालके मिक्स करेंगे हम दही से इसका घूल बनाना है उसलिए अच्छी तरह से council मैं इसना करें है मैने जब यह रच्पी बणायी पीज़ा खिला है बहुत ही टेस्टी लगेगी उनको और कम तेल में भी बन जाएगी दो बून तेल में मैं ने इसे बनाया है अब इसे हम थोड़ा से रेस्ट दे देते हैं ताकि सूजी फूल जाए दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसे रेस दिया है और आप देख सकते हो यह अच्छी तरह से फूल गई है और यह गारी भी हो गई है अब इसमें हम थोड़ा सा पानी याड़ कर देते हैं और इसे हलका सा पतला गूल बनाना है जादा पतला गूल बिल्कुल भी नहीं बनाना है ऊस но और हीम अब यहां अब इसमें हम दो चुटकी बेकिंग डालेंगे मीठा सोड़ान दो चुटकी जादा नड़ रैचा आड करें और को सब्सका इलें है और ऊब मैंने रशख का फ्लेम अब हम और देख सता हो सके उतना अभर उपक्रने है कर देख नहीं कर देखिग मैं इसमें हल्का सा तेल करना उसके अलवा कोई और जाद देंगे अब कितना गार है यह बेटर है इस तरह से डालते जाए ज्यादा ना एड़ करें मैंने थोड़ा सा बड़ा बना दिये है आप चाहे तो मीनी पीजा भी बना सकते हैं छोटे-छोटे इस तरह से बारी कटे प्याज इस पर मैं डाल दूगी बारी कसा हुआ गाजर इस तरह से चाहता फैला दे और बारी कटीवी सिमला मिर्च चोटे-चोटे मैंने क्यूबस में काटके रखें मैंने यहां पर गैस का फ्लेम बिल्कुल रखा है अब इसे लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से हम कुक होने देंगे दो से तीन मिनिट के लिए दो मिनिट हो चु क्या है और अच्छी तरह से तरह से खूख होगे है और इसमें जो जीटेबल टाले हैं वह भी स्टीम में अच्छी तरह से कूख हो गया है चली हम सहां कर लिए साब दाने प système हेंग शण्यों कि फ्रफर से दो सपाचुला ले और इस तरह से पल्ठेय ने ये हमारा जो धीज तो तोट सकता है चोटे चोटे भी बना सकते हो दूसरी तरफ एक मिनिट के लिए हुआ कर ले फिर खेल से पलट लें। अब इसके उपर से हम थोर से टोमेटो सॉस इसमें लगाएंगे इस तरह से टोमेटो सॉस चारो तरफ लगा दे चाहे आप इस पर सजोरन सॉस भी डाल सकते हो या चिली सॉस भी डाल सकते हो जो हूँ आपको पसंद इसमें बहुत साया वेरियेशन कर सकते हो हो अपने मन पसंद की सबजें भी डाल सकते हो कि सॉस अच्छी तरह से मैंने लगा दिया है चाटरफ अब इस पर थोड़ से चीज आड़ कर देंगे चीज खाना बहुत ही अच्छी बात होती है चीज तो दूद का ही बनता है मैंने इसमें ज्यादा चीज आड़ नहीं किया ह अगर आप बीना चीज के खाना पसंद दूस्ट ना चीज के खाऊ तो भी बहुत अच्छे लगते हैं हलके से चीज आड़ कर दें और इसके उपर से मैंने सीजनिंग ली है ऑल पर पर सीजनिंग चाया पीजा भी डाल सकते हैं अब इस तरह से फ्लेवर के लिए इस पर मैंने डाल दिया है आधे सेकंड के लिए हलके से बिगलने दे मैंने हाफ सेकंड के लिए से डग दिया था सारे चीज देखिये हलक मेल्ट हो चुके और यह हमारा रेडी है ओर्स पीजा जरूर बनाए ट्राई करें फिर मिलता है नेक्स्ट एपिसोड में थैंक यू